बिर्याणी एक constant battle है कि किसकी बिर्याणी सबसे ज़ादा better है और यही नहीं बिर्याणी कैसे बनती है In fact, हर state की, हर community की अपनी एक अलग बिर्याणी है तो जो आपके घर पे बनती है वो शायद मेरे घर पे नहीं बनती है जो मेरे घर पे बनती है शायद वो किसी और के लिए authentic नहीं है या real नहीं है लेकिन बिर्यानी एक ऐसी डिश है जो जब भी बनती है पूरे घर के अंदर खुशू पहल जाती है और अगर आप थोड़ी सी जादा बनाएंगे तो मोले तक भी खुशू पहल जाएगी आज हम बनाएंगे हैदराबादी पके गोष्ट की बिर्यानी हम लेंगे गोष्ट जब आप गोष्ट लेंगे हड़ी वाला गोष्ट लेंगे तो बेस्ट है पिकाज उसके अंदर काफी फ्लेवर होता है या इस लुक्त करण इसमें डालेंगे नमक गोडमांट हल्दी लाल मिट्ज पावडर खड़े मसाले में इसमें जाएगा शाही जीरा, इलाईची और दालचीनी एक जेनरिस अमांट आफ गालिक पेस्ट और जिंजर पेस्ट इसमें हम डालेंगे ये दही, खूब सारे पुदीने के पत्ते ये है हमारा फ्राइड अनियन, जिसे हमने टेल में फ्राइ करकर निकाल लिया है, इसे बरिस्ता भी बोलते हैं ये है हरी मिर्च, ग्रीन चिली इस अप टो यू, दो से तीन, जितने आपको स्पाइसी बनानी है मेर पास है ये ओईल, इस ओईल में मैंने इन प्यास को भूना था, फ्राइ किया था, ये ओईल इसमें जाएगा और अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे एक खास बात ये है कि जबी भी हिद्रबादी बिर्यानी हम बनाते हैं, तो उसके अंदर कभी भी केवडा या फिर गुलाब नहीं जाता ताट्स मोर टूर्ज दी लखनवी साइड अल्सो टमाटर का इस्तमाल नहीं होता हाला कि केरला स्टाइल बिर्यानी में टमाटर इस्तमाल होता है not all बट जो मोपिला या मापिला बिर्यानी है उसके अंदर टमाटर जाता है इसे हम डालेंगे इस देग में अब इसे हमें पकाना है जब तक कि यह पक रहा है हम लोग पानी को यहाँ पर चावलो के लिए उबाल लेंगे साथी साथ यह है बास्मती राइस और इस राइस को करीबन आदे घंटे से लेकर पौने घंटे तक आपको पानी में सो करके रखना है इसे अच्छे से भूना है अब आज को हलका करके इसे कवर करके पकाना है जत्ती देर में गोष्ट अल्मोस्त 80-90% पक जाएं अच्छे से बाटन बहुत बढ़िया तरीके से पक गया है अलका सा जोल है इसके अंदर इसे करेंगे हम बंद अब हम राइस की तरफ जाएंगे यह सोक्ट राइस है और उसे हम अब ब्लांच करेंगे लेकिन उससे पहले हम डालेंगे खूब सारा नमक थोड़ी सी लाइच एक ग्रीन चिली मेर पास है यह थोड़ा सा ओल लग दिस कम आउन तो बॉइल उसके बाद इसमें चावल डालेंगे एक अच्छे बॉइल के बाद इस मसाले को हम हटा देंगे वी डोंट एक्सेस मसाला और इसमें अब जाएगा चावल आई थिंक एक अच्छी मेजरमेंट है कि जितना आपका गोष्ट है इन वेट उतना ही चावल इन वेट आप ले सकते हैं जब तक चावल ब्लांच हो रहा है यह आटे को हम यूं लंबा कर देते यह इस्तमाल होगा दम लगाने में जो चावल है उसको करीबन 80% पकाना है हमने बाकी का वो दम पर पकेगा गोष इसका ढखना भी त्यार है चावल तैयार कैस को करेंगे पन और इस अब हम छान लेंगे चावल डालने से पहले हम डालेंगे थोड़े पुदीने के पत्ते थोड़ा सा फ्राइड अनियन और अब इसमें हम डालेंगे चावल यह जो चावल का पानी है करीबन एक लाडल यह हम इस पर डालेंगे यह हम इस पर डालेंगे at this stage if you want आप चाहें तो इसमें घी भी डाल सकते हैं now quickly इसे करेंगे हम seal once again on a high flame करीबन एक से देड मिनट तक ताके यह दुबारा से पकना शुरू हो जाए उसके बाद इसे धीरे करेंगे बिर्यानी तयार है इसे करेंगे बंद best is कि इसको आप दस मिनट तक रेस्ट करने दे यू ही बंद रहने दे से उसके बाद हम बिर्यानी खोलेंगे all right guys time to open this बिर्यानी now बिर्यानी खोलना भी एक कला है एक पत्रले सिरे वाला या तो इस तरीके का स्पून या फिर कोई प्लेट एक किनारे से ऐसे रोटेट करके इसको फ्लफ अप करेंगे इसको खोलेंगे फिर स्कूप आउट करके सर्फ करेंगे अगर ऐसे आपने चब्माज डाल दिया तो सारी बिर्यानी मैश हो जाएगी और अब यूँ आराम से just open it एक साइड से एक से एक सिरे से देख रहे हैं एक के कंड बिलकुल अलग प्यूटिफल ये नीचे मसाले वला चावल जो गोश्ट के साथ है उसे डालेंगे पहले और उसके उपर ये उपर का केसर वला चावल और अच्छी बिर्यानी की निशानी है ओविसली के चावल ना लंपी हो ना ही कच्छा हो कंड कंड अलगो and the best test is जब अब हांडी का तला देखते हैं have a look look at that absolutely clean bottom which means बिर्यानी बिलकुल नहीं लगी इसे गार्निश करेंगे तोड़े फ्राइड इन्स के साथ और थोड़े मिंट लीव्स के साथ और हमारी हैद्रबादी गोष्ट बिर्यानी तयार भार्निश के सार्सवाघ से टकुल नाफिगे टोड़े हैं हम जोड़े अब बिर्यार्न एप जार्मे लीवडरी जग एार्नियां